खेसारी लाल यादव को स्टेज से जवाब देने के बाद पवन सिंह कुछ अलग अंदाज में बाकियों को जवाब देने आ चुके हैं। नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं। अब आप कहेंगे कि किशन जी ये आप क्या कह रहे हैं, पवन सिंह तो जवाब दे चुके हैं और वो भी सोहर गाकर, उसके बाद भी कुछ नए नए बवाल हुए हैं। खेसारी लाल यादव एक इंटरव्यू में पवन सिंह को उम्रदराज कह देते हैं तो पवन सिंह भी स्टेज से खेसारी लाल यादव के लिए सोहर गा देते हैं। भले ही दोनों ने एक दूसरे का नाम नहीं लिया हो, लेकिन पूरी bhojpuri इंडस्ट्री जानती है कि किसने किसके लिए क्या कहा और सुना। bhojpuri के ऑडियंस तो इतनी समझदार जरूर है कि कौन किसके लिए क्या कह रहा है, किसका इशारा किधर जा रहा है, वो bhojpuri के ऑडियंस आसानी से समझ ही लेती है। कभी-कभी पब्लिक ये भी जरूर समझ जाती है कि कुछ चीज़ें bhojpuri में जानबूझकर की जाती हैं और कुछ चीज़ें यूं ही हो जाती हैं। खेसारी लाल यादव अगर पवन सिंह को उम्र दराज नहीं बोले होते तो पवन सिंह भी शायद स्टेज से सोहर नहीं गाए होते। इस बात में बिल्कुल सच्चाई है कि पवन सिंह कहते हैं कि मैं ज़्यादा नहीं बोलता, मैं बार-बार लाइव नहीं आता। ये बातें पवन सिंह के फ़ैन ही नहीं बल्कि उनके विरोधी भी जानते हैं। पवन सिंह सच में ज़्यादा लाइव नहीं आते और पवन सिंह हर बात पे किसी के लिए कुछ भी मुंह से नहीं निकाल देते। आप सभी दर्शकों में कुछ लोग ये भी कहेंगे कि ये सिर्फ पवन सिंह की तरफदारी कर रहा है, लेकिन भाई साहब हम किसी की तरफदारी नहीं करते। पवन सिंह अगर गलत करते हैं तो हम उनका भी विरोध खुलकर करते हैं, क्योंकि हम किसी एक कलाकार के लिए काम नहीं करते। हम जो भी कहते हैं सबूत के साथ कहते हैं और सच कहते हैं। अब आप कहेंगे कि किशन जी पवन सिंह आखिर नए अंदाज में कैसे जवाब दे रहे हैं, तो आपको बता दें, जैसे ही नया विवाद शुरू हुआ था उसके जवाब में पवन सिंह ने काम करके जवाब देना सही समझा। विवाद के ठीक बाद पिस्टल पे लहंगा भाई साहब सपना चौधरी के साथ गाना आया, सुपर डुपर हिट भी रहा, मेकिंग तो एकदम शानदार हुई, जवाब मिल ही गया। ठीक उसके बाद फिर से पवन सिंह तैयार हैं जवाब देने के लिए। अब भाई साहब जवाब तो नए अंदाज में पवन सिंह लेकर आ गए हैं। स्क्रीन पे आप पोस्टर देख रहे होंगे, पोस्टर का टाइटल भी देख रहे होंगे। भाई साहब बहुत जल्दी ये गाना रिलीज होने वाला है। पवन सिंह अक्सर काम से जवाब देना उचित समझते हैं, ऐसा उनके फैंस भी कहते हैं और bhojpuri के और भी चाहने वाले लोग भी कहते हैं। तो पवन सिंह अपने गानों से जवाब देने के लिए आ गए हैं, तो है ना ये एक अलग अंदाज जवाब देने का। पवन सिंह काम से जवाब देना चाहते हैं, ना कि मुंह से। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को उम्मीद है कि bhojpuri का जो स्टेज प्रोग्राम है पवन सिंह का, वो होने वाला है नेपाल में। वहाँ पे पवन सिंह अगर पहुँचेंगे तो कुछ ना कुछ बोलेंगे, जवाब देंगे। लेकिन भाई साहब हो सकता है कि वहाँ पवन सिंह जवाब ना दें, अपने काम से ही जवाब दें, या हो सकता है कि वहाँ पवन सिंह कुछ ऐसा बोल जाएं कि फिर से कुछ नया शुरू हो जाए। आप सबको क्या कुछ लगता है कि वाकई पवन सिंह अपने काम से ही जवाब देने में विश्वास रखते हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ भी अगर होता है, कोई भी नई अपडेट आती है तो हम आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे। अगली वीडियो में दिखाएंगे कुछ और, तब तक के लिए नमस्कार।